एक अधेर उम्र के आदमी के मूँ से जाग गल रहा है, दुकान में पागल हो जाता है, फिर वो लगातार कापते हुए जमीन पर गिर जाता है, बाहर के लोगों का एक समूह शीशे पर वार करता है, वे अंदर के लोगों से भीक मांग रहे हैं कि उन्हें अंदर आने दें, लगता है बाहर कुछ डरावना है, पता चला की जहर से लदा एक बड़ा ट्रक शहर में घुसता है, वो रास्ते में ही रुख जाता है, चालक खाली हाथों से चाबी तोड़ता है, एक नकाब पोश आदमी गैस वाल्फ खोलता है, एक सुरक्षा गार आगे बढ़ता है, उ एक रिस्टरम में चल जाता है, फिर वो जमीन पर गिर जाता है, अपनी आखे पीछे घूमा लेता है, हर कोई अपने जीवन के लिए दौर रहा है, आपदा से बचने के लिए एक सुविधा स्टों में प्रवेश करना चाहते हैं, दुकान में लोग मौत देखते हैं लेकि वे जहरीली धुन को आते देखते हैं, सब पागल होकर भागने लगते हैं, योंग ने इम जल्दी से सभी को वापस होटल ले जाता है, लेकिन यह ध्यान रखते करते हुए कि उसकी बहन अभी भी कार में है, वो घबरा कर भाग जाती है, अप्रत्याशित रूप से लर्ख करता है, यूई जू, एक साथ स्थिती की जांच करने के लिए खिर्की के किनारे पर जाएं, पूरे शहर में जहरीली धुंड फेल चुकी है, और इसके अलावा यह लगातार बढ़ रही है, यहां रहना अब सुरक्षित नहीं है, छट पर भागते हुए, यूई जू को द पहुँचना आसान नहीं, केवल बंद दर्वाजा है या खोजता है, अविश्वस्तनी अस्टो मैनेजर दर्वाजा खोलने जाता है, लेकिन पता चलता है कि वो चाबी लाना भूल जाता है, नीचे की ओर जहरीली गैस तेजी से उपर उठ रही है, उनके लिए बहुत कम स ठान पर जाकर सहायता की प्रतीक्षा करें, अगर गैस मास्क है, इसका उप्योग केवल 10 मिनट के लिए किया जा सकता है, दो लोग एक ग्लास पैनल में आते हैं, वे कॉलेज में माउंटन क्लाइंबिंग के निशनांत हैं, योंग नाम यूवी जू को बताता है कि उसे वि इसकस्ट्रो की विधी का उप्योग करता है, अंत में ग्लास पैनल ठूटता है, फिर योंग नेम अपनी कमर के चारों और एक रसी बांधता है, जूते बदलता है, वो कुछ क्रिया करने जा रहा है, जब उसके पिता ने खबर सुनी, तो वो उसे रोकने के लिए दौए, शांत हो जाओ, उतेजित मत हो, तभी उसकी मा भी दौड़ पड़ती है, योंग नाम जानता है कि वो अब और देरी नहीं कर सकता, जिचा का सफलता का कारण बनेगी, वो गती पाने के लिए दौड़ने लगता है, हाला कि योंग नाम नहीं गिरता, वो लगभग अपने लाल्चियों के समान साथियों द्वारा घसीता जाता है, सौभागय से योंग नाम हर दिन अभ्यास करता है, वो अंत में उपर चड़ने में सफल होता है, पूरे परिवार ने राहत की सांस ली है, इस समय यूई जू एक बैक फेकता है, योंग नाम इसे देखने के लिए खोलता है, यह की चेन और एंटी स्लिप पाउड है, सभी परवतारोहन के साधन है, अपने प्रेमी और अपने परिवार की उम्मीदों के साथ विश्वास खात नहीं करते हुए, वो उपर चड़ना जारी रखता है, एक इमारत की छट पर चड़ते हुए, वो एक चड़ी उठाता है, जोर से चिलाता है, डैमेशियन, और फिर जाता है, वो पत्थर की दिवार पर चड़ने लगता है, नीचे अंतहीन जहरीली धुंद है, कोई भी गलती उसे हमेशा के लिए दुनिया से दूर कर सकती है, वो पत्थर के खंभे के चारों और रस्सी लपेट कर शीष पर चड़ जाता है, हाला कि वो बिना किसी प्रोथ साहन के घिरा हुआ है, वो अपने जीवन का उप्योग उपर चड़ने के लिए करता है, लेकिन उसकी रस्सी खत्म होने वाली है, अब कोई रास्ता नहीं है, इसलिए वो निरनायक रूप से रस्सी को खोल देता है, आगे चड़ना जारी रखता है, यू ही जू और उनका परिवार मौट से चिंते थें, लेकिन वो इसे और अधिक हासिल करने के लिए जोखिम ले रहा है, अंत में वो अंतिम चरण तक पहुँचता है, वो उस वर्ष को याद करता है, यू ही जू के सामने खुद को दिखाने के लिए, वो लापरवाही से कूदता है, लेकिन उस समय वो असफल हो जाता है, उस समय यदि वो असफल होता है, तब भी वो जीवित रह सकता है, अगर वो इस बार विफल रहता है, तो वो निश्चित रूप से मर जाएगा। के लिए पागलपन के साथ रोते हैं, लेकिन दूसरा पक्षमूल रूप से उनकी बात नहीं सुनता, यूई जू बहुत बुद्धिमान है, सभी को फोन की फ्लेश लाइक को सिगनल के रूप में उपयोग करने के लिए कहता है, फिर विद्यूतिय संदूप पाता है, इमारत की नियोन साइन को नियंतरत करता है, जमकती रोशनी आखिकार हेलिकॉप्टर को आकरशित करती है, हर कोई बारी-बारी से सीड़ी चरता है, लेकिन जब यूई जू जाता है, विमान पहले से ही ओवलोड है, स्टो मैनेजर हमेशा यूई जू के साथ मजाग करता है, अब क जठिन चुनाव करता है, उसे अपने परिवार की खिंचे जाने की परवा नहीं है, वो रहने का फैसला करता है, जिस लड़की के साथ वो जीना और मरना पसंद करता है, हैलिकॉप्टर के जाने के बाद, यूई जू फूट-फूट कर रोने लगी, वो बहुत छोटी और सूरत है, सियोल से फ्रांस तक उसकी लाइन का पीछा करने वाले, उसे क्यूँ मरना चाहिए, बहुत समय बाद, उन्हें पता चला, कि हैलिकॉप्टर पहले उंची मंजलों को बचाने को प्राथमिक्ता देंगे, वे अभी भी नहीं बैट सकते और मृत्यू की प्रतिक्ष कर सकते हैं, उन्हें उंची मंजल पर दौर ना होगा, योंग नाम नीचे दौरता है, अपात काली नुपकरणों को लेता है, यूई जू कुछ सुरक्षात्मक साधन भी लाती है, अब उन्हें अपनी जान बचा कर भागने की पूरी कोशिश करनी है, दोन लोगोंने सुर जगा फोन बज रही है, जहरीली धुन्द में एक एक व्यक्ति की मौत होड़ ही है, परिवार के सदस्य होंगे जो पुकारते, चिलाते रहते हैं, दोनों एक छट पर दोड़े, लेकिन यह पहले से ही जहरीली धुन्द से धता हुआ है, आगे कोई रास्ता नहीं है, समय भ अपनी जान बचा कर भाग जाता है, बेशक, पुरुषों पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, वो आपनी मदद खुद कर सकती है, वो परवतारोहन में भी माहर है, बहुत जल्दी उंची छट पर चर सकती है, फिर योंग नम को गधे होने के लिए जोर से डांटती है, गैस मास्क खोजने के लिए नीचे जाता है, यूई जू गहराई में चली गई, उस आदमी द्वारा जो अपनी सुरक्षा की परवा नहीं करता और उसके साथ रहने के लिए, दोनों जहरीली धुन से भागते रहते हैं, और जिम में पहुंचते हैं, केवल एक अंतिम फिल यूग नाम जल्दी से पीछे जाता है, लेकिन जब वो बीच में चलता है तो जहरीली धुन्द चा जाती है, और यहां तक यूई जू तक भी बहा आती है, यूग नाम वापस जाने का फैसला करता है और यूई जू को भागने के लिए कहता है, वहाँ जहरीली धुन्द तेजी से फैलती है, उसके मन में यूई जू भागना चाहता है, लेकिन उसका शरीर विरोध करता है, वो चाबी के गुच्छे को देखती है, क्या उसे इसे उतार देना चाहिए या उसे रखना चाहिए? इस बार चुनाव करने की बारी उसकी है, जीवन और मृत्यू के ब बर्दस्त उर्जा का संचार होता है, दोनों एक उंची मंजल पर दोरते हैं, उन्होंने साइन और स्टैंड एक साथ रखे, दिखावे के लिए कि यहां बहुत सारे लोग हैं, हेलिकॉप्टरों का ध्यान आकर्शित करने के लिए, वे पाते हैं कि विपरीत इमारत में बच्चे हैं, बहुत जल्दी हेलिकॉप्टर आ जाता है, लेकिन इमारत की छट पर एक आइकान पाते हैं, यह पता चला है कि योंग नाम और यूईजू ने संकेत नीचे बनाए हैं, पीर का निशान बनाने के लिए, वे बच्चों के लिए जीवित रहने की आशा हैं, हेलिकॉप्टर उपर से उड़ जाता है, बच्चे बच जाते हैं, लेकिन इसी क्षंग पास के एक गैस स्टेशन में विसपोट हो गया, विसपोट एक बड़ी लहर पैदा करता है, जिससे जहरीली धुन्द तेजी से बढ़ रही है, वे केवल जहरीली धुन्द से द प्रसारन मंच, पूरा ओनलाइन समुदाय देख रहा है और उसका अनुसरन कर रहा है, उनकी निस्वार्ट त्याग भावना, लोगों को भावो कर देती है, दोनों हजारों कष्टों से गुजरते हैं, अंत में इमारत की छट पर पहुंचें, लेकिन उनकी आँखों के साम इनने एक धुंद है जो पूरे आसमान को काटती है, मूल रूप से अगम्यत ही, सभी सरकें जहरीली धुंद से ढकी हुई है, महत्वपूर्ण क्षन में दो DJI ड्रोन उडे, तब अधिक से अधिक DJI ड्रोन दिखाई देते हैं, सेफ जोन में हर कोई मदद के लिए हाथ इनने जोन में भी रसी को ठीक करता है, जो और कस्ता है, दो लोग दीवार के पास खड़े हैं, लेकिन जब दोनों रसी के बीच में फिसलते हैं तो फंस जाते हैं, रसी का दूसरा सिरा भी धीला पढ़ने लगता है, वो ख्षन जबसाब एक बाल से लगके होते हैं, मजबूर हो गया, फिर जूल जाता है, ये कर जीवन या मृत्यू का फैसला करेगी, थोड़ी दे बाद हेलिकॉप्टर खोज और बचाव के लिए आते हैं, लेकिन जहरीली धुंद ने इस जगह को ढख लिया है, दोनों निश्चित रूप से मर चुके हैं, बचाव कर्मी पच्ता रही है, पीछे हटना चाहते हैं, फिर अचानत क्रेन पर देखते हैं, अभी भी दो छोटे जीव चल रहे हैं, वे योंग नाम और यूई-जू हैं, अन्त में, वे अभी भी हार नहीं मानते हैं, दोनों लोगों को बचा लिया गया है, रिस्क्यू बेस पर योंग वापस तुम्हें डटा हूँ। यह बहुत भारी है। मैं इसे आज दूर नहीं ले जा सकती। इसमें इतना भारी क्या है? कितना बेवकूफ सीधा आदमी है जो अकेला रहने का हगदार है। सौभागय से वो अंतता इसका पता लगा लेता है। उसी समय बारिश होती है। जहरीली धुंद धीरे-धीरे दूर हो जाती है। इंसान की सबसे बड़ी मुश्किल जहरीली गैस नहीं होती। आपदा नहीं। लेकिन वो खुद आदमी है। कौन जाता है? कौन रहता है? यह बुनियादी मानविय मूल्यों से जुड़ा है। पिछले युग में इस तरह के महत्वपूर्ण मूल्य, मानव समाज को आगे बढ़ते हैं। लेकिन इस आपदा की स्थिती में यह एक जाल है। अंत में मैं सभी को एक बात बताना चाहता हूँ। अपने शरीर से भरपूर व्यायाम करें। जब आपदा आपके सामने होगी, तो आप में अपनी रक्षा करने की क्षमता होगी।